हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, मैं हूं रोली, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल Jeera Kitchen में। आज मैं आपको बहुत ही स्वादिष्ट, बहुत ही हेल्दी nimbu ka achaar banana बताऊंगी। ये है hare nimbu ka achaar जो आप एक बार बनाकर रख लेंगे तो आप साल भर इस्तेमाल कर सकते हैं, बिल्कुल नहीं ख़राब होगा। तो चलिए बताते हैं इस नींबू के अचार को बिना एक भी बूंद तेल डाले मैं कैसे बनाती हूँ। तो इसको बनाने के लिए यहाँ पर मैं लगभग तीन पाव नींबू है, जैसे अच्छे से धुल ली। वैसे ये नींबू हमारे घर का है, तो हरा नींबू है। इसे मैं पानी रख दी थी, पहले इसमें थोड़ा सा उबाल आ गया तो उसके बाद नींबू में डाल रही हूँ। और नींबू को पानी में डालने के बाद हाई फ्लेम करके ढक देंगे। चार से पाँच मिनट अच्छे से पकने के बाद ये देखेंगे इसका कलर ऐसे ऐसे बदलना शुरू हो जाएगा। जब इसका कलर पूरी तरह से बदल जाएगा तो ये देखिए जैसे कलर बदल गया तब आप इसे पानी से निकाल लीजिएगा। निकालने के बाद आप लगभग एक से डेढ़ घंटा रख दीजिएगा, थोड़ा नॉर्मल भी हो जाएगा। और पंखे के नीचे रखिएगा ताकि इसमें जो मतलब ऊपर से जो पानी की बूंदें हैं वो बिल्कुल सूख जाएं। धूप में नहीं रखने की ज़रूरत है, बस आप पंखे के नीचे रख देंगे उतने से ही हो जाएगा। तो यहाँ पर ये देखिए एक से डेढ़ घंटे बाद इसका पानी बिल्कुल सूख चुका है। तो ये मैं आपको काटने का तरीका बता रही हूँ, आपको इसको बीच से नहीं कट करना है, आपको इसको लंबा लंबा कट करना है। मैं यहाँ पर सिर्फ इसे दो पीसेस में कट कर रही हूँ ये, और आप चाहें तो ऐसे चार पीस में भी कट कर सकते हैं। तो ये देखिए जब आप लंबा लंबा काटेंगे तो जो उसमें बीच में जाली पड़ी हुई है वो ऐसे बनी रहेगी। तो इससे क्या होता है, अचार फटता नहीं है। तो जब भी आप काटें तो ऐसे लंबा लंबा, मतलब अचार बनाने के लिए जब नींबू काटें तो ऐसे काटें, लेकिन जब डेली इस्तेमाल करने के लिए काटें तो ऐसे कभी ना काटें, इससे फिर रस अच्छे से नहीं निकल पाता है। लेकिन जब आप अचार बनाने के लिए काटें तो ऐसे ही काटें। तो ये देखिए अगर आप चार पीस करना चाहते हैं तो फिर दूसरी बार ऐसे कट करें, लेकिन मैं यहाँ पर सिर्फ दो ही पीस में रखूँ क्योंकि इतना टेस्टी अचार ये बनता है कि जब इसे खाने के लिए बैठते हैं ना तो फिर दो अचार ले ही लेते हैं, तो क्या मतलब, इसीलिए मैं इसको सिर्फ दो पीस में रख रही हूँ। मसा मसाले में यहाँ पर मैं एक चम्मच भुना पिसा जीरा, दो चम्मच भुनी पिसी अजवाइन, दो चम्मच काला नमक, एक से डेढ़ चम्मच भुनी पिसी सौंफ और लगभग डेढ़ चम्मच पिसा हुआ काली मिर्च, सबको अच्छे से मिला देंगे। मसाला में मतलब इतने नींबू के लिए पर्याप्त क्वांटिटी का मसाला है, तो अगर आप इससे ज़्यादा नींबू ले रहे हैं तो आप जस्ट मसाले को बढ़ा सकते हैं। यहाँ पर मैं लगभग तीन चम्मच प्लेन नमक डाली हूँ और एक चम्मच हल्दी और लगभग चौथाई चम्मच के बराबर हींग डाल रही हूँ। हींग डालना इस अचार में बहुत ज़रूरी होता है, इससे बहुत ही टेस्टी अचार बनकर तैयार होता है। और ये कश्मीरी लाल मिर्च है जो सिर्फ कलर के लिए होता है, एक मार्केट वाला लुक देने के लिए। आप चाहें तो इसे स्किप कर सकते हैं।
लेकिन अगर होगा तो ज़रूर से डालिएगा। तो बस फटाफट ये अचार बन जाता है और यकीन मानिए ये अचार बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है, इसका मसाला बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है और आप इसे तीसरे दिन से ही खा सकते हैं क्योंकि ऑलरेडी ये गल चुका है। बस नमक जैसे ही अचार सोख ले आप खाना शुरू कर सकते हैं, लेकिन बनने के बाद आप इसे एक हफ़्ता तक धूप में ज़रूर दिखाएँ। और मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, यहाँ पर जब भी आप कोई भी अचार को रखें तो कांच की जार में ही रखें, क्योंकि अचार को बार बार धूप दिखाना ही पड़ता है। अगर आप प्लास्टिक के जार में डिब्बे में अचार रख रहे हैं और धूप दिखा रहे हैं तो वो जहरीला हो जाता है। आप इतने हेल्दी तरीके से अचार बनाते हैं, बिना एक बूंद तेल डाले ये बना हुआ अचार इतना हेल्दी है कि मतलब आप सोच भी नहीं सकते, बहुत ज़्यादा हेल्दी। मुझे तो लगता है जितने भी अचार होते हैं उसमें सबसे ज़्यादा हेल्दी अचार नींबू का होता है। तो आप भी बनाएँ हेल्दी nimbu ka achaar, हफ्तों इसे धूप में सुखाएँ और साल भर स्टोर करके रखें, बिल्कुल नहीं ख़राब होगा, लेकिन उसे कांच के जार में रखें। वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस हरे नींबू के अचार को ज़रूर से ट्राई करें, जिसे आप एक बार बनाएंगे और तीसरे दिन से ही खाना शुरू करके साल भर एंजॉय कर सकते हैं, बिल्कुल नहीं ख़राब होगा। तो एक चीज़ और यहाँ पर ध्यान रखें, जब आप सुखाएं ना तो कॉटन का कपड़ा लगा दिया करें ताकि धूल मिट्टी उससे बच जाए। एंजॉय करें। Thank you.